नागरिकों से करोड़ों रुपए की ठगी करने वाला जालसाज गिरफ्तार। शहर पुलिस के आर्थिक अपराध प्रकोष्ठ ने ridasindia कंपनी के निदेशक मोहम्मद अनीस अहमद को गिरफ्तार किया, जिसने अपने निवेश पर आकर्षक रिटर्न का लालच देकर लगभग 70 लोगों से 2.20 करोड़ रुपए ठग लिए। उसे बेंगलुरु में गिरफ्तार किया गया था। पुलिस ने कहा, मोहम्मद रफी मोहम्मद ताहिर शेख द्वारा दर्ज कराई गई शिकायत के अनुसार 13 दिसंबर 2019 को मोहम्मद अनीस के खिलाफ धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया गया था। ridasindia कंपनी बेंगलुरु में पंजीकृत है और निदेशक मोहम्मद अयूब हुसैन और मोहम्मद अनीस का कार्यालय है। शहर के जूना बाजार रोड पर उन्होंने होटलों में सेमिनार आयोजित करके कम और कंपनी में अपने निवेश पर आकर्षक मुनाफे का वादा करके लोगों को लुभाया। शहर के करीब 70 लाख लोगों ने कंपनी में निवेश किया था। हालांकि निदेशकों ने लोगों को रिटर्न और मूल राशि दिए बिना 2019 में कार्यालय बंद कर दिया। ईओसी मामले की जांच कर रही है और एक टीम बेंगलुरु में आरोपी की तलाश कर रही थी, लेकिन हर बार वह पुलिस को चकमा दे देता था। पुलिस ने उसके संपर्क में आने वाले लोगों के फोन के आधार पर अनीस का पता लगाया और उसे बेंगलुरु में गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस कार्रवाई को पीआई दादाराव सिंगारे के मार्गदर्शन में API Tripti Totawar, head constable Nithal Mankape, Sandeep Jadhav, Baba Bhanuse और अन्य ने अंजाम दिया। अनीश को शुक्रवार को अदालत में पेश किया गया। 7 फरवरी तक पुलिस ने हिरासत में भेज दिया था। ridasindia कंपनी के निदेशकों ने निवेशकों से एकत्रित धन से सिद्धनाथ वडगांव में 60 एकड़ जमीन खरीदी। राज्य सरकार ने पुलिस को जमीन जब्त कर नीलाम करने की अनुमति दे दी है, इसलिए यह संभावना है कि निवेशक को अपना पैसा वापस मिल सकता है।